हेलो फ्रेंड्स, हेलो साथियों एंड हेलो प्यारे बच्चों, एक बार फिर मैं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हमने स्टार्ट किया था गांधी विचार संस्कार परीक्षा, जो इसी माह के उन्नीस तारीख को आयोजित होने वाली है, उसकी तीसरी सीरीज लेकर के हम आज आए हैं आपके सामने। दोस्तों, इस सीरीज में हमने बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों पर डिस्कस करने वाले हैं, तो हो सकता है वीडियो थोड़ा सा लंबा हो, लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी इसमें मिलने वाली है। हम क्वेश्चंस के साथ में कुछ डिस्कशन भी करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही काम के क्वेश्चन इसमें हमने डाले हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, इस तरह की ताज़ा और लेटेस्ट और ज्ञानवर्धक जानकारियों के लिए। तो दोस्तों, आज का हमारा पहला प्रश्न है, गांधी जी के राजनीतिक गुरु का नाम क्या था? राजनीतिक गुरु, पहला ऑप्शन है टॉलस्टॉय, ऑप्शन बी है गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन सी है रामकृष्ण भंडारकर, ऑप्शन डी है सुरेंद्र नाथ। दोस्तों, इसका आंसर है राजनीतिक गुरु गांधी जी के गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले, गैसे गांधी जी और गैसे गोपाल, तो आप याद रख सकते हो आराम से। गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी के राजनीतिक गुरु से गुरु थे। जब ये इनके संपर्क में आए तो इनके जो राजनीतिक जो विचार थे, समाज के प्रति जो विचार थे इनके, उनसे ये काफ़ी प्रभावित हुए और इन्होंने ही गोपाल कृष्ण गोखले जी से राजनीति के बारे में काफ़ी कुछ सीखा और इनको इन्होंने राजनीतिक गुरु माना। तो इनके राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न दोस्तों, गांधी जी का प्रथम आंदोलन कौन सा था? प्रथम आंदोलन दोस्तों, इसको हम बोल सकते हैं प्रथम सत्याग्रह। और प्रथम सत्याग्रह भारत में, इंडिया में महात्मा गांधी का जो पहला आंदोलन था या पहला जो प्रथम सत्याग्रह था वो कौन सा था? आपके सामने ऑप्शन है सविनय अवज्ञा आंदोलन, दांडी मार्च, चंपारण आंदोलन या सत्याग्रह भी इनको हम बोल सकते हैं, और खेड़ा आंदोलन या सत्याग्रह। तो दोस्तों, पहला जो इनका आंदोलन था या जो प्रथम सत्याग्रह था भारत में, इंडिया में जो पहला इनका सत्याग्रह था वो था चंपारण में। चंपारण बिहार का एक शहर है, वहाँ पर इनका पहला आंदोलन था। और ये जो आंदोलन इन्होंने किया यहाँ पर 1917 में यह आंदोलन किया। दोस्तों, अगर हम चंपारण की बात करें तो यहाँ पर किस संदर्भ में इनको आंदोलन करना पड़ा? तो दोस्तों यहाँ पर जो किसान वर्ग था उनको अपनी जो खेती थी, अपनी खेती पर अंग्रेज़ों के दबाव में रहकर नील की खेती करनी पड़ती थी दोस्तों। नील की खेती करनी पड़ती थी, जो नकदी फसल थी उसमें पैसा अच्छा मिलता था, तो किसानों को मजबूरन वहाँ पर अपनी जो ज़मीन थी उसका तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती करनी पड़ती थी, जो तीन कटिया पद्धति नाम से फेमस थी। तीन कटिया पद्धति उसके नाम से फेमस थी। तो किसान वर्ग तो बहुत नाराज़ था, बहुत ही दयनीय स्थिति में था, तो इसलिए महात्मा गांधी जी से आग्रह किया गया, तो उन्होंने वहाँ पर पहला आंदोलन किया। तो पहला इनका जो आंदोलन था वो चंपारण बिहार में था। आगे हम बढ़ते हैं दोस्तों, गांधी जी ने सत्याग्रह के हथियार का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ किया था? सत्याग्रह जो इनका था वो पहला जो प्रयोग कहाँ किया था इन्होंने दोस्तों? पहला आपके सामने ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका में, भारत में, फ्रांस में, विलायत में। दोस्तों सत्याग्रह का पहला जो प्रयोग किया था वो इन्होंने किया था दक्षिण अफ्रीका में। जो पहला पूरा अगर ओवरऑल हम देखें तो गांधी जी ने जो पहला सत्याग्रह किया था, पहला इनका जो आंदोलन था वो सबसे पहला था वो दक्षिण अफ्रीका में था। लेकिन जब इंडिया की बात करें तो हमने लास्ट वाला प्रश्न लिया था, इंडिया में कहाँ पे था, तो इंडिया में चंपारण में था। और ओवरऑल अगर हम बात करें सत्याग्रह की जो हथियार शुरुआत कहाँ से की थी इन्होंने, तो ये शुरुआत दक्षिणी अफ्रीका में की थी। और दक्षिणी अफ्रीका में रंगभेद की जो नीति थी उनके खिलाफ इन्होंने वहाँ पर आवाज़ उठाई थी। तो जो सत्याग्रह का हथियार का प्रयोग था इन्होंने कहाँ किया था, दक्षिणी अफ्रीका में किया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। महात्मा गांधी के सत्याग्रह का प्रमुख अस्त्र क्या था? दोस्तों अस्त्र का मतलब हथियार, तो इनका जब सत्याग्रह करते थे या आंदोलन करते थे तो इनका प्रमुख हथियार, मुख्य हथियार क्या क्या रहता था? पहला ऑप्शन है दोस्तों करुणा, ब है दया, स है अहिंसा और द है युद्ध। दोस्तों सही आंसर अहिंसा। दोस्तों जब भी कोई सत्याग्रह होता है, कोई आंदोलन आंदोलन होता है या किसी तरह की कोई लड़ाई होती है तो अस्त्रों की बात जब की जाती है, शस्त्रों की बात की जाती है, लेकिन गांधी जी के पास एक अहिंसा हथियार था। अहिंसा मतलब हिंसा नहीं करना, लड़ाई बिना लड़ाई झगड़े के ये आंदोलन किया करते थे, तो इसीलिए इनका प्रमुख हथियार था अहिंसा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान महात्मा गांधी को क्या कहा गया था? दोस्तों जब ये भारत में लौटे थे तो उस समय प्रथम विश्व युद्ध का भी इन्होंने सामना किया और प्रथम विश्व युद्ध में जो महात्मा गांधी जी की जो नीति थी वो अंग्रेजों के प्रति सहयोग की नीति थी। तो दोस्तों उस दौरान महात्मा गांधी को क्या उपाधि दी गई, अंग्रेजों के दौरान क्या उपाधि इनको दी गई प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के द्वारा? इसमें आपके लिए ऑप्शन है रिक्रूटिंग सार्जेंट, ब बापू, स महात्मा, द राष्ट्रपिता। दोस्तों इसका आंसर है A recruiting sergeant. Recruiting sergeant इनको कहा गया। दोस्तों इनकी नीति अंग्रेजों के प्रति सहयोग की नीति थी और जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था तो उस समय इन्होंने एक इमरजेंसी एंबुलेंस इमरजेंसी एंबुलेंस की स्थापना की थी। जो जख्मी सोल, सोल्जर थे, सैनिक थे, उनकी इन्होंने सेवा की थी, तो इसीलिए उन्हें एक उपाधि दी गई और उसका नाम था रिक्रूटिंग सार्जेंट। आप याद रख सकते हैं इसको, बहुत अच्छा प्रश्न है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सन 1915 में गांधी जी को ब्रिटिश सरकार ने किस उपाधि से सम्मानित किया? दोस्तों किस उपाधि से, ये कौन सी उपाधि इनको दी गई? पहला ऑप्शन है ताज हिंद, ब है हिंद ए केसरी, स है केसर ए हिंद और इनमें से कोई नहीं। दोस्तों सही आंसर है स केसर, केसर ए हिंद। हमने ऊपर डिस्कस किया था, ब्रिटिश सरकार ने, अंग्रेजों ने खुश होकर जब दक्षिण अफ्रीका में जब ये रह रहे थे तो उस समय केसर ए हिंद की इनको उपाधि दी थी। महात्मा गांधी को अंग्रेजों के द्वारा कौन सी उपाधि दी गई थी? केसर ए हिंद की उपाधि दी गई थी। अगला प्रश्न हम लेते हैं दोस्तों, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर किसने संबोधित किया? दोस्तों सारे ही मोस्ट प्रश्न हैं और मैक्सिमम एग्जाम्स में आते रहते हैं ये इस तरीके से प्रश्न है, तो आप इसको बड़े अच्छे तरीके से सुनिएगा और ध्यान रखिएगा कि महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर किसने संबोधित किया था। आपके सामने ऑप्शन है गोपाल कृष्ण गोखले, रविंद्रनाथ टैगोर, जवाहरलाल नेहरू और है सुभाष चंद्र बोस। दोस्तों इसका आंसर है सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था किसको? महात्मा गांधी को। दोस्तों महात्मा गांधी को इन्होंने कहकर संबोधित किया, तभी इनको राष्ट्रपिता कहा जाने लगा। अगला प्रश्न है, गांधी जी ने सर्वप्रथम किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को अपना अस्त्र बनाया था? दोस्तों अब आ चुका है, पहले अहिंसा था और अब पूछा गया है कि जो भूख हड़ताल इन्होंने पहली बार रखी थी, भूख हड़ताल मतलब अनशन, कौन से आंदोलन में इन्होंने अनशन रखा था? आपके ऑप्शन है ए ए वर्धा, ब चंपारण, स बम्बई और द अहमदाबाद। आपका आंसर है अहमदाबाद। दोस्तों अहमदाबाद में इन्होंने सर्वप्रथम भूख हड़ताल, अहमदाबाद में मिल मजदूरों का एक केस हुआ था। मिल मजदूरों और मिल के जो मालिक थे उनके बीच में कुछ विवाद हुआ था बोनस को लेकर के। तब जो मजदूर थे उन्होंने महात्मा गांधी जी से रिक्वेस्ट की, तब उन्होंने वहाँ पर जाकर के मजदूरों के पक्ष में मिल मालिकों के खिलाफ वहाँ पर सत्याग्रह किया और सत्याग्रह में उन्होंने भूख हड़ताल अनशन पर वो वहाँ पर अहमदाबाद में बैठ गए थे। तो भूख हड़ताल का पहला प्रयोग किया इन्होंने अहमदाबाद के सत्याग्रह में। अगला प्रश्न है दोस्तों, साबरमती आश्रम की स्थापना कहाँ की गई? पहला ऑप्शन है आपका अहमदाबाद में, बी है राजकोट में, सी है बड़ौदा में और डी है बम्बई में। दोस्तों इसका सही आंसर है अहमदाबाद। दोस्तों ये आपने लास्ट क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया, अहमदाबाद में इन्होंने भूख हड़ताल की थी, तो वहां पर इन्होंने एक आश्रम की स्थापना की थी, उसका नाम था साबरमती आश्रम। और ये साबरमती आश्रम अहमदाबाद में है और अहमदाबाद गुजरात में है। तो यहाँ गुजरात के अहमदाबाद में इन्होंने साबरमती आश्रम की स्थापना की और वहीं पर ये जो इनके जो मजदूर थे वो उनको यहाँ पर ये सलाह मशवरा करते थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। दक्षिणी अफ्रीका से भारत महात्मा गांधी कब लौटे? आपके सामने ऑप्शन है 15 मार्च 1915, 9 जनवरी 1916, 9 जनवरी 1915 और 13 मार्च 1919। आपका सही आंसर है दोस्तों 9 जनवरी 1915। 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिणी अफ्रीका से भारत लौटे। दोस्तों ये जो 9 जनवरी है, एक और आपका यहाँ क्वेश्चन हम क्लियर कर देते हैं। ये जो 9 जनवरी है इसको प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो एक क्वेश्चन और आपका यहाँ बनता है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका आंसर होगा 9 जनवरी। दोस्तों ये कब से मनाया जाता है? ये 2003 से, 2003 से प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस दोस्तों, अहिंसा, अहिंसा महात्मा गांधी जी के सत्याग्रह का एक प्रमुख अस्त्र था। तो जो विश्व अंतर्राष्ट्रीय जो अहिंसा दिवस है वो महात्मा गांधी जी के जन्म दिवस के दिन ही मनाया जाता है। तो आपका ऑप्शन आपके सामने है 2 सितंबर, 11 नवंबर, 1 दिसंबर और लास्ट का है आपका 2 अक्टूबर। तो दोस्तों 2 अक्टूबर महात्मा गांधी का जन्मदिन दिवस है, जन्म उनकी जयंती है। तो इस ही जयंती को 2 अक्टूबर को विश्व अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। महात्मा गांधी के जन्म दिवस को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये जून 2007 से मनाया जाता है। ये यूएनओ की महासभा ने इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। तो तभी से 2 अक्टूबर महात्मा गांधी का जो जन्म दिवस है वो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, यंग इंडिया के संपादक कौन थे? यंग इंडिया दोस्तों, अच्छा मैं यंग इंडिया, यंग इंडिया एक समाचार पत्रिका है, तो इसका संपादन किसने किया था? प्रश्न आपके सामने ऑप्शन है केशव राव देशपांडे ने, बी है सर फिरोज शाह ने, सी ऑप्शन है महात्मा गांधी ने और डी ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू ने। तो आपका सही आंसर है महात्मा गांधी। यंग इंडिया एक समाचार पत्रिका है, जैसे हमारी मैगजीन्स आती है तो उसी तरह से समाचार पत्रिका थी जिसका संपादन महात्मा गांधी जी ने किया था। तो ये यंग इंडिया, इसका संपादक कौन था? महात्मा गांधी थे दोस्तों, यंग इंडिया के संपादक। अगला प्रश्न हम लेते हैं, महात्मा गांधी द्वारा रचित पुस्तक। दोस्तों अभी हमने बात की यंग इंडिया, वो समाचार पत्रिका थी। ये क्वेश्चन पूछा गया है महात्मा गांधी द्वारा रचित पुस्तक थी, कौन सी थी, पुस्तक का नाम क्या था? आपके सामने ऑप्शन है Hind Swaraj, Young India, Pioneer, Bharat एक खोज। आपका आंसर है हिंद स्वराज्य। हिंद स्वराज, हिंद स्वराज महात्मा गांधी की पुस्तक है।
अगला प्रश्न है, हरिजन समाचार पत्र के संपादक कौन थे? हरिजन समाचार पत्र दोस्तों वही एक समाचार पत्र है ये ये जो समाचार पत्र है इसके संपादक कौन थे? आपके ऑप्शन है केशवराव देशपांडे, सर फिरोज शाह, स है जवाहरलाल नेहरू और द है महात्मा गांधी। दोस्तों इसका सही आंसर है महात्मा गांधी। हरिजन समाचार पत्र ये एक साप्ताहिक समाचार पत्र था, सात दिन में एक बार निकलता था। हमारे जो दैनिक में जो पत्र या पत्रिकाएं आते हैं वो दैनिक होते हैं, डेली आते हैं, लेकिन ये जो साप्ताहिक साप्ताहिक समाचार पत्र था हरिजन नाम से था और इसके संपादक थे महात्मा गांधी। 1933 में ये निकलना शुरू हुआ था। अगला प्रश्न दोस्तों, टोलस्टॉय फॉर्म एवं फिनिक्स आश्रम, टोलस्टॉय फॉर्म एवं फिनिक्स आश्रम की स्थापना किसने की थी? आपके ऑप्शन है सर फिरोज शाह, ब है महात्मा गांधी, स है दादा अब्दुल्ला और द है केशव राव देशपांडे। इसका आंसर है दोस्तों महात्मा गांधी। टोलस्टॉय फॉर्म और फिनिक्स आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी ने की थी। कब की थी और कहाँ पर की थी? ये स्थापना की थी दक्षिणी अफ्रीका में। दोस्तों दक्षिणी अफ्रीका में महात्मा गांधी रहे थे तो वहाँ भी उन्होंने जो हिंदुस्तानी है उनकी काफ़ी मदद की थी, तो उनके लिए उन्होंने वहाँ पर उनको जागरूक करने के लिए वहाँ पर उन्होंने फिनिक्स आश्रम और टॉलस्टॉय फॉर्म उनकी स्थापना दक्षिणी अफ्रीका में की थी। किसने की थी? महात्मा गांधी ने की थी। अगला प्रश्न है, गांधी जी के वकालत करने के लिए दक्षिणी अफ्रीका कब गए थे? वकालत करने के लिए दक्षिणी अफ्रीका कब गए थे दोस्तों गांधी जी वकालत करने के लिए, बैरिस्टर की डिग्री लेने के लिए? आपके ऑप्शन है अठारह सौ चौरानवे में, अठारह सौ छियानवे में, अठारह सौ अट्ठानवे में और अठारह सौ तिरानवे में। दोस्तों अठारह सौ तिरानवे में ये दक्षिणी अफ्रीका गए थे। कहाँ गए थे? दक्षिणी अफ्रीका अठारह सौ तिरानवे में गए थे वकालत करने के लिए। अठारह सौ तिरानवे में ये दक्षिणी अफ्रीका गए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? दोस्तों ये कुछ उपाधियां हैं जो महात्मा गांधी को दी गई थी। अर्धनग्न फकीर, अर्धनग्न फकीर किसने कहा था महात्मा गांधी को? आपके ऑप्शन है ए हिटलर ने, ब मुसोलिनी ने, स स्टालिन ने और द है चर्चिल ने। दोस्तों आपका आंसर है चर्चिल। दोस्तों महात्मा गांधी जी को अर्धनग्न फकीर चर्चिल ने कहा था। दोस्तों अर्धनग्न फकीर से आप मतलब समझ सकते हैं आधे नग्न फकीर, मतलब एक जो झोले हैं या भिखारी की तरह है फ़कीर, बिल्कुल जिनका कुछ नहीं है, उनके तन पर एक लाठी होती थी और एक धोती पहन के वो रहते थे। तो उसी इनकी जो पहनावा था उनको देख करके चर्चिल ने कहा था अर्धनग्न फकीर की इनको संज्ञा दी थी। अगला प्रश्न दोस्तों, महात्मा गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक किसे कहा था? महात्मा गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक, चेक मतलब दोस्तों जो चेक हम देते हैं बैंक में वो वाला चेक है, डेटेड मतलब डेट है और पोस्ट जिसकी डेट निकल चुकी है वो वाला चेक किसको कहा था? दोस्तों आपके ऑप्शन है क्रिप्स मिशन को, जलियांवाला बाग को, स है इरविन गांधी जो समझौता हुआ था उसको, और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपका आंसर है क्रिप्स मिशन को। क्रिप्स मिशन दोस्तों एक मिशन था जो भारत में संविधान सभा के गठन के लिए भारत भेजा गया था। ये 22 मार्च 1942 1942 में भारत में आया था और इसी को महात्मा गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक कहा था। दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ जलियांवाला बाग है, तो ये जो जलियांवाला बाग हुआ था इसकी जानकारी आपको मैं दे देता हूँ। जलियांवाला बाग है जो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। दोस्तों 1919 में एक रोलेट एक्ट अधिनियम पारित किया गया था और उसी के विरोध में जलियांवाला बाग में एक छोटी सी आम सभा हो रही थी और उस आम सभा पर अंग्रेजों द्वारा उन निहत्थे भारतवासियों पर अंग्रेजों द्वारा अंधाधुंध गोलियों की फायरिंग कर दी गई थी। तो काफ़ी लोगों की, निहत्थे लोगों की यहाँ पर जान गई थी। तो इसी वजह से जलियांवाला बाग बाग जो हत्याकांड है वो काफ़ी विभत्स घटना थी। आगे हम चलते हैं दोस्तों, महात्मा गांधी ने किस कानून को काला कानून कहा था? काला कानून, किस कानून को काले कानून की संज्ञा महात्मा गांधी जी द्वारा दी गई थी? पहला है ऑप्शन क्रिप्स मिशन, ब है नील खेती का कानून, स है नमक कानून और द है रोलेट एक्ट। दोस्तों यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे थे रोलेट एक्ट, अभी ऊपर हमने लास्ट प्रश्न में डिस्कस किया था रोलेट एक्ट। दोस्तों रोलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में भारत के लोगों पर ये लागू किया गया था, अंग्रेज सरकार ने लागू किया था। दोस्तों रोलेट एक्ट ऐसा एक्ट था जिसके तहत किसी भी आम भारतीय को बिना किसी मुकदमे के, बिना किसी एफआईआर के जब चाहे जैसे चाहे अरेस्ट किया जा सकता था। तो इस एक्ट को, इस कानून को महात्मा गांधी ने काले कानून की संज्ञा दी थी। अगला प्रश्न दोस्तों, किस आंदोलन के समय गांधी जी ने कहा कि यह मेरे जीवन का अंतिम संघर्ष होगा और आंदोलन जो कार्य थे उनको करो या मरो का नारा दिया था? दोस्तों ये आपने दिया था, ऑप्शन है आपके सामने भारत छोड़ो आंदोलन जो 19 अगस्त 1942 को शुरू हुआ, ब है दांडी मार्च, स है चंपारण और द है खेड़ा। दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था, अगस्त 1942 में, और इस ही आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने ये नारा दिया था भारतवासियों को, जो आंदोलनकारी थे उनको करो या मरो का नारा दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, करो या मरो का मंत्र किसने दिया? करो या मरो का मंत्र किसने दिया? दोस्तों हमने ऊपर वाले प्रश्न में डिस्कस किया था महात्मा गांधी जी ने, तो इसका आंसर है महात्मा गांधी। दोस्तों दांडी मार्च, दांडी मार्च के बारे में आपको बताना चाहूँगा। दांडी मार्च एक ये नमक कानून का उल्लंघन किया गया था। ये दांडी मार्च महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था। ये 12 मार्च 1930 को किया गया था। नमक कानून, अंग्रेजों ने जो नमक कानून था, नमक बनाने का था, उस पर बैन किया हुआ था, तो इसी को तोड़ते हुए उन्होंने एक मार्च निकाला 12 मार्च 1930 को, और वहाँ पर नमक इन्होंने अपने हाथों से बनाया और इस तरह से इस कानून का इन्होंने उल्लंघन किया और वो जो उनकी यात्रा थी वो दांडी मार्च के नाम से फेमस हुई।
अगला प्रश्न है दोस्तों, दांडी मार्च में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक बनाने का विरोध किया था? अब कितनी दूरी इन्होंने तय की थी? देखो आपके सामने ऑप्शन है तीन सौ इक्यासी किलोमीटर, तीन सौ तिरासी किलोमीटर, तीन सौ पिचासी किलोमीटर और the option है तीन सौ चौरासी किलोमीटर। तो आपका सही आंसर है तीन सौ चौरासी किलोमीटर। दोस्तों महात्मा गांधी ने तीन सौ चौरासी किलोमीटर पैदल चलकर वहाँ पर नमक बनाया और इस तरह से उन्होंने नमक कानून को तोड़ा 1930 के आसपास, 1930 में। अगला प्रश्न दोस्तों, गांधी जी को सर्वप्रथम जेल कब जाना पड़ा? पहली बार गांधी जी को जेल कब जाना पड़ा? आपके ऑप्शन है 1919 में, 1908 में, 1910 में, 1911 में। सही आंसर है 1908 में पहली बार गांधी जी को जेल जाना पड़ा। अगला प्रश्न लेते हैं दोस्तों, इस तरह से महात्मा गांधी जी राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार रहे? दोस्तों जो राष्ट्रीय कांग्रेस है, जो हमारी कांग्रेस वर्तमान की जो कांग्रेस पार्टी है, बहुत पुरानी पार्टी है, तो उस समय से चली आ रही है पार्टी। अठारह सौ पिचासी में इसकी स्थापना हुई थी। तो इसके अध्यक्ष महात्मा गांधी कितनी बार रहे? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, मोस्ट प्रश्न है। ऑप्शन है आपके सामने तीन बार, एक बार, सात बार और छः बार। दोस्तों महात्मा गांधी जी एक बार, सही आंसर इसका ब, एक बार सिर्फ राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और ये 1924 में रहे और ये बेलगांव अधिवेशन हुआ था, उनमें इनको अध्यक्ष बनाया गया। तो बेलगांव 1924 में एक बार ये राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्धा आश्रम किस राज्य में स्थित है? पहला ऑप्शन है आपका मध्य प्रदेश, बी है गुजरात, सी है उत्तर प्रदेश और डी है महाराष्ट्र। तो सही आंसर दोस्तों महाराष्ट्र, वर्धा आश्रम महाराष्ट्र में स्थित है। अगला प्रश्न है, गंगा के समान गांधी जी को कौन प्रतीत हुआ? पहला ऑप्शन है सर फिरोज शाह, गोपाल कृष्ण गोखले, तिलक और पेम्बतनजी। तो दोस्तों आपका सही आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले, जो महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे, तो ये इन्हें गंगा के समान पवित्र प्रतीत हुए। अगला प्रश्न है दोस्तों, और ये लास्ट प्रश्न है, भारत में पहला अकाल कब पड़ा था? आपके ऑप्शन है अठारह सौ सत्तानवे, अठारह सौ निन्यानवे, अठारह सौ नब्बे और अठारह सौ पचानवे। तो दोस्तों सही आंसर है अठारह सौ सत्तानवे। अठारह सौ सत्तानवे में भारत में पहला अकाल पड़ा था। और इसी क्रम में अगर दूसरा अकाल की हम बात करें तो दूसरा अकाल जो पड़ा था वो अठारह सौ निन्यानवे में पड़ा था। दोस्तों ये थी गांधी विचार संस्कार परीक्षा से संबंधित जो प्रश्नोत्तरी है उसके तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। ये थर्ड पार्ट है, अगले पार्ट के लिए आप इंतजार कीजिए और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और आपके जो फ्रेंड सर्किल है, बच्चों है, उनमें वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगली सीरीज़ के लिए इंतज़ार कीजिए। जय हिंद।